बीएसएनएल का लॉस बढ़कर एक सात सौ उनसाठ करोड़ रुपये, तीस में से बारह सर्कल का रेवेन्यू घटा। इसे 4G network के लॉन्च में देरी से बड़ी संख्या में सब्सक्राइबर्स का नुकसान हो रहा है। बीएसएनएल ने टाटा ग्रुप की IT company Tata consultancy services TCS को 4G network को इंस्टॉल करने से जुड़ा कॉन्ट्रैक्ट दिया था। सरकारी टेलीकॉम कंपनी भारत संचार निगम लिमिटेड बीएसएनएल का कंसोलिडेटेड नेट लॉस मौजूदा वित्त वर्ष की तीसरी तिमाही में तिमाही दर तिमाही आधार पर बढ़कर लगभग एक सात शून्य उनसठ करोड़ रुपए हो गया। इससे पिछली तिमाही में एक सात चार सौ इक्यासी करोड़ रुपए का था। हालांकि वर्ष दर वर्ष आधार पर कंपनी का लॉस घटा है। इससे पिछले वित्त वर्ष की समान तिमाही में यह लॉस वन आठ करोड़ रुपए का था। एक मीडिया रिपोर्ट में बताया गया है कि बीएसएनएल का रेवेन्यू तीसरी तिमाही में तिमाही दर तिमाही आधार पर ग्यारह उनसठ छह प्रतिशत की बढ़ोतरी के साथ चार हजार पाँच सौ उनतालीस करोड़ रुपये का था। इसमें वर्ष दर वर्ष आधार पर लगभग दो पॉइंट पाँच प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। रेवेन्यू में कमी वाले सर्कल में कर्नाटक, गुजरात, पंजाब, जम्मू और कश्मीर, पूर्वोत्तर के कुछ हिस्से, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, पश्चिम, केरल और अंडमान और निकोब निकोबार शामिल हैं। बीएसएनएल के चेयरमैन पी के परवार ने तीसरी तिमाही के रिजल्ट्स के बाद एक पत्र में कहा है, रिवाइवल पैकेज के बाद हमारे निवेश और कोशिशों का उद्देश्य सर्विस नेटवर्क को मजबूत करने और हमारे बिजनेस में बदलाव लाने में रुकावटों का हटाना है। बीएसएनएल को 4G network के लॉन्च में देरी से बड़ी संख्या में सब्सक्राइबर्स का नुकसान हो। लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।